नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSM PG college, geography department Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel geography with Prem में। दोस्तों, इससे पहले वाले वीडियो में हमने आपसे बात की थी पृथ्वी की आंतरिक संरचना के बारे में। ठीक है दोस्तों, Pdf आपको उपलब्ध कराया चुका जा चुका है लिंक के माध्यम से। आज हम बात करेंगे आपसे कि पृथ्वी पर महाद्वीप और महासागरों का वितरण कैसा है। ठीक है, इसके बारे में चर्चा कर, करेंगे हम। तो चलिए शुरू करते हैं आज, आज का लेक्चर। भौतिक भूगोल में महाद्वीपों और महासागरों का जो वितरण है संबंधी दो महत्वपूर्ण सिद्धांत हैं। एक तो है महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत यानी Continental Drift Theory तथा प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत। ठीक है, संपूर्ण पृथ्वी का सत्तर दशमलव आठ प्रतिशत भाग पर महासागर हैं। महासागर आपको बताए गए हैं कि पाँच हैं। ठीक है, और उनतीस दशमलव दो प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का वितरण है और महाद्वीप आपके कितने हैं? वो सात हैं। ठीक है, वितरण है। ये महाद्वीप और महासागर एक साथ नहीं हैं, ये आपको याद रखना है। महाद्वीप अगर सात हैं तो वो अलग-अलग जगह पर हैं और महासागर अगर पाँच हैं तो वो भी आपके अलग-अलग जगह पर हैं। ठीक है, यानी कि ये एक साथ नहीं है बल्कि अलग-अलग क्षेत्रों में फैले हुए हैं। जैसा कि मानचित्र में दिखाई देता है, क्या आरंभिक समय में इसकी स्थिति ऐसी ही थी? यानी जब आप मानचित्र देखते हैं तो वर्ल्ड का यानी मैप देखते हैं तो उसमें महाद्वीपों और महासागरों का वितरण दिखाई देता है। तो यहाँ पे ये है कि क्या ऐसी स्थिति हमेशा थी और या क्या आने वाले समय में भी ये ऐसी रहेगी? ठीक है, ये दो सवाल हैं। इन्हीं प्रश्नों का उत्तर हमें महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत और प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत से मिलता है। ठीक है, इस चित्र में आप दोस्तों देख पा रहे होंगे, यहाँ पर इस चित्र के माध्यम से महाद्वीप और महासागरों का वितरण दिखाया गया है। सात महाद्वीप हैं आपके। पहला आपका एशिया है, दूसरा आपका अफ्रीका, तीसरा नॉर्थ अमेरिका, चौथा आपका साउथ अमेरिका, पांचवा आपका एक महाद्वीप यहाँ पर है अंटार्कटिका, ए एन यानी अंटार्कटिका। इसके बाद आपका ये है यूरोप महाद्वीप और ये है आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप जो सबसे छोटा महाद्वीप है। ठीक है, सबसे बड़ा एशिया है, सबसे छोटा आ, आपका ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप है। अगर महासागरों की बात की जाए तो प्रशांत महासागर ये है आपका, ये दोनों तरफ है क्योंकि ग्लोब जब आप देखते हैं तो पृथ्वी गोल है आपकी, ठीक है। इसके बाद ये है आपका अटलांटिक महासागर, इसके बाद है ये आपका है हिंद महासागर, यहाँ पर आपका है दोस्तों साउथर्न महासागर, साउथर्न ओशन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर प्रशांत महासागर, हिंद महासागर और अटलांटिक महासागर का जल आके मिलता है। इसके बाद उत्तरी ध्रुव पर के चारों ओर जल का विस्तार है, इसलिए इसका नाम दे दिया गया है आर्कटिक महासागर, ए आर यानी कि आर्कटिक महासागर। तो वर्तमान समय में कुछ इस प्रकार विश्व का नक्शा है। तो यहीं पे आपके दो सवाल हैं कि ये क्या पुराने समय में ये सभी एक जगह थे और या क्या आने वाले समय में ये एक जगह पर रहेंगे। इन्हीं प्रश्नों का आंसर आपका मिलता है महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत और महाद्वीपीय सॉरी प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत में। तो आज हम जिस सिद्धांत की बात करेंगे उसका नाम है महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत, ठीक है, विस्थापन या प्रवाह सिद्धांत, इसकी बात हम करेंगे, ठीक है। तो देखते हैं, सबसे पहले हम देखते हैं कि महाद्वीपीय विस्थापन या प्रवाह क्या है, यानी Continental Drift क्या है। तो विश्व के मानचित्र को देखने से पता चलता है कि अटलांटिक महासागर के पूर्वी तथा पश्चिमी तटों के बीच आश्चर्यजनक समानता देखने को मिलती है। किसके? अटलांटिक महासागर के पूर्व और पश्चिमी तटों पर। इसी समानता के कारण बहुत सारे वैज्ञानिकों का मानना है कि उत्तरी तथा दक्षिणी अमेरिका और यूरोप तथा अफ्रीका आपस में जुड़े हुए भूखंड रहे होंगे और बाद में टूटकर अलग-अलग दिशा में प्रवाहित हो गए होंगे। इसी को महाद्वीपीय विस्थापन या प्रवाह कहा जाता है, ठीक है। इस चित्र में आप फिर से देख सकते हैं, ये आपका अटलांटिक महासागर है। तो यूरोप, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और उत्तरी अमेरिका को अगर मिला दिया जाए तो ये आपस में मिले हुए प्रतीत होते हैं। जैसे साउथ अमेरिका को यहाँ पे मिलाया जा सकता है तो नॉर्थ अमेरिका को यहाँ पर मिलाया जा सकता है, ठीक है। तो इसी आधार पर देखा गया कि इनमें अगर समानता है तो पिछले समय में ये एक ही रहे होंगे और बाद में इनका टूट कर ये अलग-अलग दिशा में प्रवाहित हो गए, इसी को महाद्वीपीय प्रवाह कहा गया, ठीक है। ये जो दोस्तों महाद्वीपों का विस्थापन है ये हुआ था आपका उन दो, दो सौ पच्चीस मिलियन ईयर्स पहले। ये सभी एक ही जगह थे जिसका नाम दे दिया गया पैंजिया और इसके बाएं भाग को दिया गया यानी जो जल भाग था पैंथलासा।
ये आपको याद रखना है। इसके बाद 150 मिलियन ईयर्स पहले ये दो भागों में टूटा, लोरेंसिया या अंगारा लैंड और दक्षिणी भाग था गोंडवाना लैंड, ठीक है। इसके बाद 100 मिलियन ईयर्स पहले यह और यानी कि अंगारा लैंड और गोंडवाना लैंड का भी टूट गया, ठीक है। इससे आपका अंगारा लैंड जब टूटा यानी कि जब लॉरेंसिया टूटा आपका, तो उससे एशिया, यूरोप और नॉर्थ अमेरिका बने, और जब ये गोंडवाना लैंड टूटा तो इससे Australia, India, Africa, South America और अंटार्कटिका का निर्माण हुआ, ठीक है। और लास्ट वाले चित्र में आपको वर्तमान स्थिति दिखाई दे रही है, यानी कि अर्थ टुडे। ये कितने भागों में बांटी हुई है? तो सात महाद्वीपों और पांच महासागरों में डिवाइड है, ठीक है। चलिए अब इसके बारे में और बात कर लेते हैं हम कि महाद्वीपों के आपस में जुड़े होने की सर्वप्रथम संभावना अगर व्यक्त की थी तो वो की थी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी में एक डच यानी कि हॉलैंड या आज के समय जिसे आप नीदरलैंड के नाम से जानते हैं, वहाँ के एक मानचित्रकार हुए अब्राहम ऑर्टेलियस। इन्होंने क्या किया, महाद्वीपों के आपस में जुड़े होने की संभावना व्यक्त की, ठीक है। इसके बाद अगला नाम आता है एंटोनियो पैलग्रिनी का, जिन्होंने एक मानचित्र की रचना की जिसमें इन महाद्वीपों को इकट्ठा दर्शाया गया, यानी कि एक साथ दर्शाया गया। इसके बाद अगला नाम आता है अठारह सौ अंठावन में एंटोनियो स्नाइडर का, जो कि फ्रांस के थे, जो कि फ्रांस के थे, ठीक है। और इन्होंने महाद्वीपों के प्रवाहित होने की संभावना व्यक्त की। जिन आपके जो अब्राहम आर्टेलियस थे उन्होंने महाद्वीपों के इकट्ठा होने की संभावना व्यक्त की थी, लेकिन एंटोनियो स्नाइडर ने महाद्वीपों के प्रवाहित होने की संभावना व्यक्त की। इनमें दोनों में डिफरेंस आपको याद रखना है। इसके बाद 1910 में आए एफ जी टेलर महोदय। इन्होंने महाद्वीपीय प्रवाह की परिकल्पना के आधार पर मोड़दार पर्वतों के वितरण को स्पष्ट करने का प्रयास किया था। मोड़दार पर्वत यानी कि वलित पर्वत, जिनकी संरचना कुछ इस प्रकार होती है, आपके मोड़दार या वलित पर्वत कहलाते हैं, ठीक है। तो इन्हीं के वितरण की बात एफ जी टेलर ने महाद्वीपीय प्रवाह के आधार पर समझाने की कोशिश की थी, ठीक है। इसके बाद अगला नाम आता है आपका अल्फ्रेड, अल्फ्रेड वेगनर महोदय का। इन्होंने महाद्वीपीय प्रवाह के आधार पर जलवायु कटिबंधों के वितरण की संभावना व्यक्त की थी, ठीक है। अब चलिए देख लेते हैं कि महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के विकास की पृष्ठभूमि क्या थी। वेगनर महोदय ये जर्मनी के जलवायुवेत्ता थे, ये आपको याद रखना है, ये जल जर्मनी के जलवायुवेत्ता थे, ठीक है। वेगनर महोदय एक जलवायुवेत्ता थे होने के कारण उन्होंने अपने अध्ययन में पाया कि एक ही भूखंड में अलग अलग जलवायु कटिबंधी संबंधी कटिबंध संबंधी विशेषताएं पाई जाती हैं। यानी कि एक आपका ये भूखंड भूखंड है, तो इसी भूखंड में अलग अलग जलवायु की विशेषताओं विशेषता संबंधी कटिबंध पाए जा रहे हैं, ठीक है, ये उन्होंने देखा। और इन्होंने पाया कि वर्तमान समय में जिन प्रदेशों की जलवायु उष्ण है, उष्ण का मतलब अत्यधिक गर्मी और अत्यधिक वर्षा, कटिबंधीय है, वहाँ लंबे समय तक शीत कटिबंधीय, शीत का मतलब जहाँ बहुत अधिक जाड़ा रहता है, शीत कटिबंधीय जलवायु होने का प्रमाण मिले हैं। जैसे भारत, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया में प्राचीन हिमानियों के निक्षेप मिले हैं। और आपको पता है हिमानी आपकी कहाँ पर पाई जाएगी, जहाँ पर टेम्परेचर बहुत कम होगा, ठीक है। वहीं इन्होंने देखा कि जो शीत कटिबंधीय जलवायु क्षेत्र हैं, जहाँ पर टेम्परेचर बहुत कम है, वहाँ पे उष्णकटिबंधीय जलवायु के प्रमाण मिले हैं। जैसे अलास्का, साइबेरिया, अंटार्कटिका में विशाल पैमाने में कोयले के निक्षेप पाए जाते हैं। और कोयला आपका वहीं पर बन सकता है जहाँ पर अत्यधिक ताप होगा, ठीक है। तो अगर इन जगहों पर पाए जा रहे हैं तो इसका मतलब है कि ये कभी न कभी एक ही रहे होंगे। इस संबंध में उनके मन में दो तरह के विचार उत्पन्न हुए। वो कौन-कौन से विचार उत्पन्न हुए, इन्हें आप इनका आधार भी कह सकते हैं और मान्यताएं भी कह सकते हैं, ठीक है, दोनों चीज़ें कह सकते हैं आप। तो इनके मन में दो विचार उत्पन्न हुए इतना अध्ययन करने के बाद कि अगर सभी महाद्वीप उत्पत्ति के समय से समय से स्थिर अवस्था में रहे होंगे तो उसमें जलवायु कटिबंधों में क्रमशः स्थानांतरण हुआ होगा। ठीक है, क्या कहा इन्होंने कि महाद्वीप अगर उत्पत्ति के समय से स्थिर थे तो हुआ क्या होगा, जलवायु कटिबंधों में स्थानांतरण हुआ होगा, ठीक है, जिसके कारण कभी शीत तो कभी उष्ण और कभी शुष्क तो कभी आर्द्र या उष्णार्द्र जलवायु कटिबंध का आगमन हुआ होगा। किंतु इस प्रकार के प्रमाण जलवायु कटिबंधों के स्थानांतरण के प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं मिले, ठीक है। इसके बाद इनका दूसरा मत था कि अगर जलवायु कटिबंध स्थिर रहे होंगे, पहले में क्या था, महाद्वीप स्थिर रहे होंगे, लेकिन अब क्या है, जलवायु कटिबंध स्थिर रहे होंगे, तो स्थल खंडों का जरूर स्थानांतरण हुआ होगा और वेगनर महोदय ने इसे ही स्वीकार किया। क्यों स्वीकार किया था? क्योंकि जो स्थल खंड है वो स्थिर अवस्था में नहीं रहे। इसके आधार पर उन्होंने अपना महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत प्रस्तुत किया। ये इनके सिद्धांत की पृष्ठभूमि है, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखनी है।
अब हम बात करते हैं अल्फ्रेड वेगनर का महाद्वीपीय सिद्धांत के बारे में। जर्मनी के प्रसिद्ध जलवायुवेत्ता प्रोफेसर अल्फ्रेड वेगनर के महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत 1912 ईस्वी में प्रस्तुत किया गया, यानी 1912 में इन्होंने दिया था और इन्हें और इन्होंने पुनः इसे 1924 में संशोधित रूप प्रस्तुत किया। यह सिद्धांत महाद्वीपों और महासागरों के वितरण से संबंधित है, ठीक है। इस सिद्धांत के अनुसार सभी महाद्वीप अंतिम कार्बोनिफेरस युग में, ये आपको युग याद रखना है, अंतिम कार्बोनिफेरस युग से पहले एक विशाल भूखंड से जुड़े हुए थे, जिसको इन्होंने पैंजिया का नाम दिया था। ऊपर हमने चित्र में देखा था पैंजिया के बारे में, तो इकट्ठे भूखंडों को क्या नाम दिया? पैंजिया। और इस पैंजिया के चारों ओर एक विशाल महासागर घेरे हुए था, जिसे इन्होंने पैंथलासा नाम दिया। और इस पैंथलासा का अर्थ होता है जल ही जल, ठीक है, तो ये भी आपको याद रखना है। इसके बाद उन्होंने बताया कि पृथ्वी के भूपर्पटी, जो पृथ्वी की भूपर्पटी है, हमने internal structure of the earth में बताया था आपको, क्रस्ट, मेंटल और कोर, ठीक है। तो जो पृथ्वी की भूपर्पटी है वह मेंटल पर के ऊपर बिना अवरोध के तैर रही है, ठीक है। इस चीज़ को समझने के लिए दोस्तों आपको internal structure of the earth पता होना चाहिए। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो पहले जाके उस वीडियो को देख लीजिए, तो आपको ये चीज़ें और समझ में आएंगी आसानी से। तैर रही है, ठीक है, बिना अवरोध के। इनके अनुसार लगभग 30 करोड़ वर्ष पूर्व पैंजिया का विखंडन होना प्रारंभ हुआ, ठीक है। कब? 30 करोड़ वर्ष पूर्व। पैंजिया पहले दो बड़े भूखंडों में विभाजित हुआ। उत्तरी भाग को लॉरेंसिया या अंगारा लैंड कहा गया तथा दक्षिणी भाग को गोंडवाना लैंड के नाम नाम दिया गया और इसके मध्य टेथिस सागर का विस्तार बताया गया, ठीक है। जब दोनों भूखंड टूटे तो उनके मध्य में कौन सा सागर था? तो टेथिस सागर था। टेथिस सागर का ही आज बचा हुआ रूप भूमध्य सागर है, तो ये भी आपको याद रखना है। बाद में लगभग 20 करोड़ वर्ष पूर्व लॉरेंसिया और गोंडवाना लैंड का भी विखंडन होना प्रारंभ हुआ, जिससे वर्तमान महाद्वीपों की रचना हुई, ठीक है, वर्तमान महाद्वीपों की रचना हुई। लॉरेंसिया के विखंडन से उत्तरी अमेरिका, ग्रीनलैंड, यूरोप और एशिया का निर्माण हुआ, लेकिन संपूर्ण एशिया का नहीं, भारतीय उपमहाद्वीप को छोड़कर, तो ये आपको याद रखना है।
आदि भूखंडों का विकास हुआ। वहीं गोंडवाना लैंड के विखंडन से दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, भारतीय उपमहाद्वीप, ऑस्ट्रेलिया तथा अंटार्कटिका भूखंडों का निर्माण हुआ। ठीक है, जैसा कि इस चित्र में भी दोस्तों ऊपर बताया गया था आपको इस चित्र के माध्यम से कि पहले सब जुड़े हुए थे तो पैंजिया नाम दिया गया, इसे पैंथलासा जो महासागर घेरे हुए था, फिर ये दो भागों में टूटा, लोरेंसिया और गोंडवाना लैंड। मध्य का भाग आपका क्या कहलाया? टेथिस सागर। इसके बाद वर्तमान महाद्वीपों की रचना हुई दोनों के टूटने से, Asia, Europe, North America, Greenland और एशिया भारतीय उपमहाद्वीप को छोड़कर। गोंडवाना लैंड के टूटने से Australia, India, Africa, South America और अंटार्कटिका का निर्माण हुआ और फिर इसके बाद महाद्वीपीय प्रवाह के आधार पर वर्तमान स्थिति आज है, ये आपको देखने को मिलती है। इतनी बातें बताने के बाद उन्होंने अपनी बात को सिद्ध करने के लिए कुछ इसके पक्ष में प्रमाण भी दिए। ठीक है, वेगनर महोदय ने अपने सिद्धांत के पक्ष में अनेक प्रमाण प्रस्तुत किए जो यह सिद्ध करता है कि सभी भूखंड एक साथ जुड़े हुए थे, जो विखंडन के बाद अलग-अलग दिशा में प्रवाहित हुए। कुछ महत्वपूर्ण प्रमाण निम्नलिखित हैं इनके जो, जो इन्होंने दिए थे। सबसे पहला है महाद्वीपी, महाद्वीपों में साम्य यानी जिगसा फिट। ये आपको दोस्तों याद रखना है जिगसा फिट, क्योंकि पूछ लिया जाता है कभी-कभी कि जिगसा फिट की संकल्पना किसने दी थी, तो वो वेगनर महोदय ने दी थी। ठीक है, अटलांटिक महासागर के पूर्वी एवं पश्चिमी तटों, विशेषकर दक्षिणी अमेरिका के पूर्वी तट तथा अफ्रीका के पश्चिमी तटों में त्रुटि रहित साम्य दिखाई देता है। ऐसा लगता है जैसे किसी वस्तु के दो टुकड़े हैं जो टूटकर अलग-अलग हो गए हैं। ठीक है, इसी बात को बल्लार्ड महोदय ने 1964 में एक कंप्यूटर प्रोग्राम बनाया और इसकी सहायता से अटलांटिक तटों को जोड़ते हुए एक मानचित्र तैयार किया जो बिल्कुल सही मिल गया था। दोनों तटों में साम्यता बैठाने का कोशिश तटरेखा की अपेक्षा 1000 फैदम की गहराई की तटरेखा में किया गया था और एक फैदम बराबर 6 फीट होता है, यानी कि 1.8 मीटर के आसपास होता है। यानी कि तट से कितनी नीचे किया गया था, 600 फीट नीचे साम्यता बिठाई गई थी। इस चित्र में आप दो देख पा रहे होंगे दोस्तों कि अफ्रीका और अगर अमेरिका को जोड़ दिया जाए, दक्षिणी अमेरिका को, लगभग ये साम्यता दिखाई देती है कि ये फिट हो जा रहे हैं। ठीक हो, इसी को कहा गया जिगसा फिट।
इसके बाद अगली साम्यता है दोस्तों इसमें कि महासागरों के पार चट्टानों की आयु में साम्यता, समानता। महासागरों के पार चट्टानों की आयु में समानता। वर्तमान समय में किसी वस्तु का आयु निर्धारण, यानी किसी वस्तु की अगर हमें आयु निर्धारित करनी है तो उसके लिए रेडियोमेट्रिक काल निर्धारण यानी रेडियोमेट्रिक डेटिंग द्वारा किया जाता है, ठीक है। तो इसी आधार पर महासागरों के दोनों किनारों की चट्टानों की आयु सरलता से निर्धारित किया जा सकता है। किस महासागर की? अटलांटिक महासागर के दोनों किनारों की। इसके आधार पर ब्राजील के पूर्वी तट तथा पश्चिमी अफ्रीका में 200 करोड़ वर्ष पूर्व शैल समूहों की एक पट्टी पाई जाती है। कितने वर्ष पूर्व? 200 करोड़ वर्ष पूर्व। साथ ही साथ इन दोनों तटों पर आरंभिक समुद्री निक्षेप, जो समुद्री निक्षेप हैं आपके, वो जुरासिक काल के पता चला है। इससे यह पता चलता है कि जुरासिक काल से पहले यहाँ पर महासागर की स्थिति नहीं थी, ठीक है। इसके बाद अगला प्रमाण उन्होंने टिलाइट का दिया। पहले देख लेते हैं टिलाइट होता क्या है। तो प्राचीन काल के हिमानी निक्षेपों से बने चट्टानों को टिलाइट कहा जाता है। तो ये आपको याद रखना है, प्राचीन काल में जो हिमानियों का निक्षेप हुआ है और उससे जो चट्टानें बनी हैं वो आपका टिलाइट है। भारत में पाए जाने वाले गोंडवाना श्रेणी, अगर जब आप भारत की भूगर्भिक संरचना पढ़ेंगे तो उसमें कई सारी श्रेणियां मिलती हैं, उनमें से एक है गोंडवाना श्रेणी के आधार तल में, आधार तल में घने टिलाइट पाए जाते हैं जो लंबे समय तक हिम आवरण या हिमाच्छादन को इंगित करता है। इसी क्रम के निक्षेप दक्षिणी गोलार्ध के छह स्थलखंडों, अफ्रीका, फॉकलैंड, ये दक्षिण अमेरिका में पड़ता है दोस्तों, ठीक है, मेडागास्कर, दक्षिण अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया तथा अंटार्कटिका में भी पाए जाते हैं। तो इससे यह स्पष्ट होता है कि ये भूखंड किसी काल में आपस में मिले रहे होंगे, जहां पर लंबे समय तक हिम आवरण रहा होगा और कालांतर में इसका विखंडन के साथ विस्थापन हो गया, ठीक है। इस चित्र में आप देख सकते हैं टिलाइट के निक्षेप कहाँ कहाँ पर पाए जाते हैं। भारत, दक्षिण अफ्रीका, फॉकलैंड, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया में पाए गए हैं। इसका मतलब ये भूखंड किसी काल में एक रहे होंगे और बाद में इनका स्थानांतरण हो गया, तो अब ये अलग-अलग भागों में पाए जाते हैं, ठीक है।
इसके बाद है प्लेसर निक्षेप। पहले ये जानना होगा आपको कि प्लेसर निक्षेप होता क्या है। तो जो खनिज संपन्न पहाड़ियां हैं या पठार हैं, ठीक है, खनिज संपन्न पहाड़ियों पठारों के कगारों में तथा वहाँ से निकलने वाली नदियों के निक्षेपों में खनिज की सिराएं पाई जाती हैं। ठीक है, यानी कहने का मतलब है जो नदियां पहाड़ियों और पठारों के कगारों से निकलती हैं जो कि खनिज संपन्न है, तो इन नदियों के निक्षेपों में भी खनिज की सिराएं पाई जाती हैं, जिसे प्लेसर निक्षेप के नाम से जाना जाता है। इसमें शुद्ध रूप से पाए जाने वाले खनिज हैं जैसे सोना और चांदी। ठीक है, इस चित्र के माध्यम से दोस्तों प्लेसर निक्षेप को दिखाने की कोशिश की गई है। ठीक है, ये जो चट्टानें हैं आपकी खनिज युक्त हैं और इनसे जो नदियां निकलती हैं वो क्या करती हैं, इन खनिजों को बहा कर के लाती हैं और लगातार एक स्थान पर निक्षेपित करती रहती हैं। ठीक है, तो ये क्या होता है आपका प्लेसर निक्षेप होता है। इसके बाद प्लेसर निक्षेप के बारे में बताया गया कि जो अफ्रीका महाद्वीप का घाना तट है, घाना एक देश है अफ्रीका महाद्वीप में, वहाँ पर सोने के बड़े निक्षेप पाए जाते हैं जो गोल्ड कोस्ट के रूप में प्रसिद्ध है। तो अगर आपसे कोई पूछता है कि गोल्ड कोस्ट के नाम से किसे जाना जाता है, तो घाना तट को जाना जाता है। ठीक है, किंतु यहाँ पर सोना युक्त उद्गम चट्टानों का अभाव है, यानी सोना पाया जा रहा है लेकिन सोना युक्त चट्टानें नहीं पाई जा रही हैं। ठीक है, तो ये आश्चर्यजनक है। जबकि सोना युक्त जो सिराएं हैं या चट्टानें हैं वो ब्राज़ील में पाई जाती हैं। इससे स्पष्ट होता है कि घाना में पाए जाने वाले जो सोने का निक्षेप है वह ब्राज़ील पठार से उस समय निकले होंगे जब दोनों महाद्वीप एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे। ठीक है, इसके बाद है जीवाश्मों का वितरण। जीवाश्मों का वितरण यानी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ फॉसिल्स। ग्लोसोप्टेरिस नामक पौधा, ये आपको पौधा है, जबकि मेसोसोरस और लिस्ट्रोसोरस नामक जंतुओं का जीवाश्म भारत, ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण अमेरिका तथा दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप में पाए जाते हैं। इसी प्रकार एक जीव है आपका लेमूर। लेमूर के अवशेष भारत, मेडागास्कर और अफ्रीका में पाए जाते हैं। इन तीनों स्थलखंडों को मिलाकर कई वैज्ञानिकों ने इसे लेमुरिया भी कहा है। तो अब आपको ये भी पता होना चाहिए लेमुरिया में कौन-कौन शामिल है, भारत, मेडागास्कर और अफ्रीका। इससे ये साबित होता है कि इसी काल में ये स्थलखंड आपस में जुड़े रहे होंगे। ठीक है, इस चित्र में भी आप देख पा रहे होंगे।
ग्लिस्टोसो ग्लिस्टोसॉप्टेरिस, मेसोसोरस और सिनोग्नाथुरा के ये जो लिस्टोसोरस ये जीव है आपका, दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, भारत, अंटार्कटिका और ऑस्ट्रेलिया में से निक्षेप देखे गए हैं। तो इससे ये पता चलता है कि ये कभी न कभी एक जगह रहे होंगे, ठीक है। इसके बाद है आपका प्रवालों का प्रवालों के अवशेष। सामान्य रूप से प्रवाल का विकास 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य उन समुद्री क्षेत्रों में होता है जहां लगभग 20 डिग्री से ऊपर तथा गहराई 200 से 250 फीट के मध्य विकसित होते हैं। यानी कि प्रवाल वहीं पर रह सकते हैं जहां पर 20 डिग्री टेम्परेचर हो, गहराई 200 से 250 फीट हो, ठीक है। और यह स्थिति 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश और 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांशों के मध्य बनती है। किंतु इसके अवशेष इन क्षेत्रों से हटकर महाद्वीपों पर प्रवाल पाया जाना इस बात का प्रमाण है कि प्राचीन भूवैज्ञानिक काल में महाद्वीप भूमध्य रेखा के निकट स्थित रहे होंगे, ठीक है। इसके बाद है ध्रुवों का घूमना। पुरा चुंबकत्व से महाद्वीपों के पैंजिया के रूप में एक दूसरे से जुड़े होने का प्रमाण मिला है। मैग्मा, लावा तथा असंगठित अवसाद में उपस्थित चुंबकीय प्रवृत्ति वाले खनिज जैसे मैग्नेटाइट, हेमेटाइट तथा पायोराइट पायरोटाइट इसी प्रवृत्ति के कारण उस समय चुंबकीय क्षेत्रों के समानांतर एकत्रित हो गए। यह गुण शैलों में स्थायी चुंबकत्व के रूप में रह जाता है। चुंबकीय ध्रुव की स्थिति में परिवर्तन होता रहता है, इसे ध्रुवों का घूमना कहते हैं, ठीक है। इसके बाद अगला प्रमाण है आपका लेमिंग जीवों का बर्ताव। स्कैंडिनेविया, नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क, यानी कि स्कैंड स्कैंडिनेवियन कंट्री कौन है? नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क के उत्तरी भाग में पाए जाने वाले लेमिंग नामक छोटे छोटे जंतु की संख्या अधिक हो जाने पर ये सभी पश्चिम की ओर भागने लगते हैं, किंतु आगे स्थल ना मिलने के कारण सागर में डूब कर ये मर जाते हैं। इससे यह पता चलता है कि अतीत काल में जब स्थलखंड आपस में जुड़े हुए होंगे तो ये जंतु पश्चिम की ओर भागा करते होंगे, ठीक है। यानी इनकी गतिविधियां पूरे क्षेत्र पर रही होंगी, लेकिन आज जब ये यही स्थिति अपनाते हैं तो ये पानी में जाकर के डूब के मर जाते हैं।
इसके बाद अगला प्रमाण है महाद्वीपों, महाद्वीपीय पार पर्वतीकरण में समानता। भूगर्भिक प्रमाणों के आधार पर अटलांटिक महासागर के दोनों तटों पर कैलिडोनियन तथा हर्सीनियन पर्वत क्रमों में समानता पाई जाती है। ठीक है, तो इससे ही पता चलता है कि कभी न कभी एक ही रहे होंगे दोनों भूभाग। इसके बाद है कि महाद्वीपीय विस्थापन संबंधी बल कौन से हैं। तो अल्फ्रेड वेगनर ने महाद्वीपों के विस्थापन में दो तरह के बलों को उत्तरदायी माना। पहला ध्रुवीय या पोलर फिलिंग बल यानी पोलर फ्लीइंग फोर्स। इसके बाद दूसरा है आपका ज्वारीय बल यानी टाइडल फोर्स। ध्रुवीय या पोलर फिलिंग फोर्स क्या होता है? पोलर फिलिंग बल की उत्पत्ति पृथ्वी के अपने अक्ष पर घूर्णन के कारण उत्पन्न होता है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि पोलर फिलिंग फोर्स पृथ्वी के घूर्णन के कारण उत्पन्न होता है, जिसके कारण पृथ्वी भूमध्य रेखा पर उभरी हुई है। एक आंसर आपका ये भी है कि अगर आपसे कोई पूछे कि पृथ्वी भूमध्य रेखा पर उभरी हुई क्यों है, तो पृथ्वी के घूर्णन के कारण तथा ध्रुवों पर यह चपटी है। इसी घूर्णन के कारण पृथ्वी के पदार्थों का विस्थापन भूमध्य रेखा की ओर होता है। इसी बल के कारण यूरोप, एशिया, अफ्रीका का विस्थापन उत्तर की ओर हुआ है। ठीक है, इसके बाद दूसरा बल है आपका ज्वारीय बल। पृथ्वी पर ज्वारीय बल की उत्पत्ति सूर्य और चंद्रमा के आकर्षण शक्ति के कारण होती है। तो ये भी आपका क्वेश्चन है कि ज्वार क्यों आते हैं, तो सूर्य और चंद्रमा की आकर्षण शक्ति के कारण। पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की ओर घूर्णन करती है, ये आपको बताया है कई बार। इन दोनों कारणों से पृथ्वी पर उत्पन्न ज्वार का प्रवाह पूर्व से पश्चिम की ओर होता है। यहाँ पे आपको ये जानना होगा कि पृथ्वी जो पश्चिम से पूर्व की ओर घूम रही है, इस कारण जो ज्वार है आपका वो पूर्व से पश्चिम की ओर भ्रमण करता है। इसी कारण से उत्तरी तथा दक्षिणी अमेरिका का प्रवाह पश्चिम की ओर हो गया है और इन दोनों महाद्वीपों के पश्चिमी भाग में घर्षण अवरोध के कारण रॉकीज तथा एंडीज पर्वतमालाओं की उत्पत्ति हुई है। ठीक है, वेगनर महोदय का मानना था कि ये बल अपर्याप्त होते हुए भी, यानी इन्होंने माना कि ये बल अपर्याप्त हैं, लेकिन करोड़ों वर्षों के दौरान ये बल प्रभावशाली होकर महाद्वीपों के विस्थापन का कारण बना। हालाँकि अधिकांश विद्वान इन दोनों बलों को इतने बड़े पैमाने तथा बड़े महाद्वीपों का विस्थापन के लिए सर्वथा अपर्याप्त मानते हैं। इसके बाद इनके सिद्धांत की आलोचना देखते हैं, क्योंकि कोई भी सिद्धांत होता है उसकी आलोचना होती ही होती है। ठीक है, महासागरों एवं महाद्वीपों के वितरण एवं उत्पत्ति के संबंध में दिए गए विभिन्न विचारों में वेगनर महोदय का सिद्धांत एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है। तथापि वर्तमान समय में मुख्यतः प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के आने से इनके सिद्धांत में कई विसंगतियां पाई गईं, जिससे निम्न आधारों पर विद्वानों ने इनके सिद्धांत की आलोचना की। वो कौन-कौन सी आलोचनाएं हैं कि वेगनर के द्वारा बताए गए महाद्वीपीय विस्थापन के लिए जो उत्तरदायी बल है महाद्वीपों के प्रवाह के लिए सर्वथा अपर्याप्त है। यानी पहले तो बल के आधार पर आलोचना हुई। इनके अनुसार सियाल सीमा पर बिना रुकावट के तैर रहा है। हमने ऊपर बताया था कि इन्होंने बताया था कि क्रस्ट मेंटल पर बिना अवरोध के तैर रहा है। ठीक है, यही बात यही बात यहाँ भी कही है कि सियाल सीमा पर बिना रुकावट के तैर रहा है। फिर इसमें अचानक से रुकावट कहाँ से उत्पन्न हो जाती है, जिसके कारण उन्होंने रॉकीज और एंडीज पर्वतों की उत्पत्ति बताई है। इस बात पर भी आलोचना हुई। इसके बाद अटलांटिक महासागर के दोनों तटों को पूर्ण रूप से नहीं मिलाया जा सकता, जैसा कि उन्होंने जिग्सा फिट बताया था। इसके साथ साथ दोनों तटों के भूगर्भिक बनावट भी हर जगह में नहीं पाई जाती, एक जैसी नहीं पाई जाती। ठीक है, इस आधार पर भी इनकी आलोचना हुई। इसके अलावा वेगनर महोदय वेगनर ने महाद्वीपों के विखंडन एवं प्रवाह की दिशा तथा तिथि पर विशेष प्रकाश नहीं डाला। कार्बोनिफेरस युग से पहले पैंजिया किस बल के कारण स्थिर एवं इकट्ठा रहा, इसका भी आंसर वो नहीं दे पाए। अगर हम निष्कर्ष रूप में बात करें तो उपरोक्त आलोचनाओं के बावजूद भी वेगनर का महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत आने वाले महत्वपूर्ण सिद्धांतों का आधार निर्मित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। ये इसका महत्व है। क्या किया इन्होंने? आने वाले सिद्धांतों के लिए आधार प्रस्तुत किया। इसी कारण से वर्तमान समय में इस सिद्धांत की प्रासंगिकता बनी हुई है तथा प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत के कारण इस सिद्धांत को एक नई दिशा मिली। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज की वीडियो में यहीं तक। इस वीडियो का जो Pdf है दोस्तों, वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा, जहां से डाउनलोड करके आराम से आप पढ़ सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आज हमने आपसे बात की महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के बारे में, जो कि वेगनर महोदय के द्वारा दिया गया था। इसमें हमने महाद्वीपीय विस्थापन प्रवाह क्या है इसको देखा, साथ ही साथ हमने महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के विकास की पृष्ठभूमि देखी और इसके साथ साथ जो वेगनर महोदय के दो मत थे प्रमुख, उनको भी देखा।
ठीक है, इसके अलावा हमने अल्फ्रेड वेगनर महोदय के महाद्वीपीय विस्थापन के सिद्धांत को भी देखा कि कब उन्होंने दिया, क्या-क्या बताया इसके बारे में, कैसे कैसे ये टूटे। इसके बाद इनके प्रमाण पक्ष, अपने सिद्धांत के पक्ष में क्या प्रमाण दिए ये भी देखा, जिसमें हमने देखा महाद्वीपों में साम्य यानी जिक्सा फिट। ठीक है, इसके अलावा हमने महासागरों के पार चट्टानों की आयु में समानता, टिलाइट, प्लेशर निक्षेप, जीवाश्मों का वितरण, प्रवालों का अवशेष, ध्रुवों का घूमना, लेमिंग जीवों का बर्ताव। इसके बाद इन सब प्रवाह के लिए बल कौन से उत्तरदायी हैं वो हमने देखे, ध्रुवीय और ज्वारीय बल। इसके बाद हमने इनकी आलोचना की बात की तथा साथ ही साथ हमने इनके निष्कर्ष के बारे में भी चर्चा की। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं आपसे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगातार सीखते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।